Hey everybody, welcome back to my channel. मैं हूं Anuj आपका फ्रेंड। दोस्तों इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं word stress in English and syllable. दोस्तों आज की जो वीडियो है ये Pronunciation से रिलेटेड है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइस। यदि आप अंग्रेजी में करेक्ट उच्चारण सीखना चाहते हैं तो आपको WordStreeAndSyllable पता होना चाहिए, सिंबल्स के अलावा, ठीक है। इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट जो सिंबल्स होते हैं उनके अलावा आपको WordStreeAndSyllable पता होना चाहिए यदि आप करेक्ट उच्चारण करना चाहते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो गाइज, आप जुड़े रहें, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि वर्ड इसका मतलब होता है शब्द, सभी को पता है। stress का मतलब होता है दोस्तों दबाव, किसी भी Syllable पे किसी भी लेटर पे हमें दबाव डालना पड़ता है, ठीक है। तो stress का मतलब दबाव। अब मैं आपको बता दूं कि there are two types of stress in English, यानी there are two stress in English, ठीक है। पहला जो है ये है प्राइमरी stress. प्राइमरी stress का जो दोस्तों सिंबल होता है ये ऐसे होता है, ये देख रहे हो अपोस्ट्रोफी की तरह लग रहा है, ये ये रहता है, ठीक है। मैं आपको उदाहरण से समझाने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। ये देखिए मैंने दो Syllable का you know word लिया हुआ है। अभी मैं बताता हूँ कि ये दो Syllable कैसे हुआ, ठीक है। अभी मैंने देखिए यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है तो मैं आपको Syllable समझाता हूँ। तो यानी जहाँ भी प्राइमरी stress रहेगा उस Syllable पे हमें उस Syllable को लाउड बोलना पड़ता है, यानी वहाँ पे थोड़ा रुकना पड़ता है। तो मैं आपको बता दूं कि ये देखिए लिखा हुआ है मैंने दो Syllable का वर्ड वाटर, है ना दोस्तों। देखिए लास्ट में आर आ रहा है तो मैंने इसके लिए एक अलग से वीडियो बनाया है, तो आप देख सकते हैं कि अगर वो आर आता है लास्ट में तो ब्रिटिश अंग्रेजी में वो आधा अ प्रोनाउंस करते हैं, आर नहीं बोलते हैं, और अमेरिकन में आर बोलते हैं जीभ तोड़ के, ठीक है, मोड़ के। तो देखिए मैंने दोस्तों यहाँ पे सिंबल लिखा हुआ अंग्रेजी में, ऐसे ही आप English टू English डिक्शनरी देखेंगे तो आपको ऐसे ही सिंबल लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहले वाले ही Syllable पे ये stress है। अगर ऐसा stress दिख रहा है आपको आपके अंग्रेजी के किसी भी डिक्शनरी में तो इसका मतलब आपको समझना है कि ये प्राइमरी stress है। यहाँ पे ये जो Syllable है यानी डब्ल्यू एक ए जो है, इस Syllable को हमें तेज बोलना है और रुकना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए मैंने हिंदी में भी लिखा हुआ है, ये जो अ के राइट साइड देख रहे हो चिन्ह है, ये होता है ह्रस्व, ठीक है, जिसको आप हलंत भी बोलते हैं। ये जिस भी अक्षर के नीचे लग जाता है वो अक्षर आधा हो जाता है। तो मैंने कहा कि आर लास्ट में आ रहा है तो वो आधा हो जाता है, और ये देखिए अंग्रेजी में उल्टा ई की तरह है, इसका मतलब यहाँ पे हमें कम रुकना है, यानी कि ये आधा अ का काम कर रहा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये वाटर, वाटर। तो देख रहे हैं पहले वाले you know Syllable पे हम रुक रहे हैं, यानी लेटर पे रुक रहे हैं, वाटर, ठीक है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि Syllable आप, मैं ये कैसे कह रहा हूँ कि ये दो, दो वर्ड का Syllable है, अभी आपको पता चल जाएगा, बहुत ही ईजी है, ठीक है। ये रहा सेकेंडरी stress. तो सेकेंडरी stress जो होता है दोस्तों, इसका जो सिंबल है, चिन्ह जो है, ये है, ये देख रहे हो, ये ऊपर रहता है, ये देख रहे हैं, ये ऊपर होता है प्राइमरी stress, और ये जो है ये, ये नीचे होता है, ठीक है, ये जो है सेकेंडरी stress ये नीचे होता है। दोस्तों ये जहाँ भी रहता है वहाँ पे हमें रुकना नहीं पड़ता है, वहाँ पे वो वो जो Syllable होता है वो हमें लाउड नहीं बोलना पड़ता है, बहुत ही फास्ट जाना पड़ता है। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देख रहे हैं, तो ये दोस्तों कुछ लोग बोलते हैं कॉन्वर्सेशन, तो ये कॉन्वर्सेशन नहीं होता, ये होता है कॉन्वर्सेशन, कॉन्वर्सेशन। ठीक है, देखिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ अंग्रेजी में, ये देख रहे हो, तो दोस्तों ये अंग्रेजी में मैंने लिखा हुआ है और इसके नीचे देख रहे हैं खे के नीचे ये ये है सेकेंडरी stress, ये देखो ये, ठीक है। और ये ये सिंबल सीखने के लिए आपको मेरे you know international phonetic symbol सीखना पड़ेगा आपको। आप प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ पे कई सारे वीडियोस मैंने बनाए इसके इसके रिगार्डिंग। ठीक है, तो आप ये सिंबल सीख सकते हैं वहाँ से। ठीक है, बहुत ही आसान है। तो दोस्तों ये देखिए के के नीचे लगा हुआ, तो यहाँ पे हमें ज़्यादा नहीं रुकना है, फास्ट बोलना है। और देख रहे हैं प्राइमरी stress इस शब्द में कहाँ है, यानी इस वाले Syllable पे है, देख रहे हैं एस ए, देख रहे हैं यहाँ पे है, ठीक है, सही। तो ये यहाँ पे हमें थोड़ा सा रुकना है, तो ये क्या हो जाएगा, पहले आप बोलेंगे कन्वर, तो देख रहे हैं कन्वर्सेशन, कन्वर्सेशन, ठीक है, ये है सेशन, ये सेशन नहीं बोल देना डायरेक्ट, सेशन, लास्ट में वही वाला है शलीफा वाला, ठीक है, शिमला, एस एच वाला, तो क्या हो जाएगा कन्वर्सेशन। तो ये देख रहे हैं कन्वर्सेशन, are भी साइलेंट है बीच में, ठीक। अब बात करते हैं दोस्तों कि Syllable की, तो ये समझना बहुत ही you know important है। नोट that, ठीक है दोस्तों, ये देखिए मैंने लिखा हुआ है कि stress कहाँ पे हमें stress देना पड़ता है, वो केवल वाउल Syllable पर होता है। stress जो होता है केवल वाउल साउंड यानी वाउल Syllable पर होता है, कॉन्सोनेंट पे हम stress नहीं देते हैं, जहां भी देंगे वो वाउल साउंड होगा। जैसे इसमें देखिए ए पे था, ठीक है, इसमें कहाँ है के, के ए से, ये देख रहे हैं ए, यानी इसमें के पे you know vowel sound का मात्रा लगा, तो ये क्या हो गया का, तो यहाँ पे सेकेंडरी stress है, यानी stress केवल वाउल पे होता है। ये देखिए एस के बाद ए आ रहा है, तो यानी कहाँ है ये प्राइमरी stress, stress कहाँ दे रहे हैं हम, वाउल पे दे रहे हैं। ये देखिए जो मैं वावल बोलते हो आप दोस्तों, ये वाउल होता है, इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाया है, तो इसका जो करेक्ट उच्चारण ये था वाउल, वाउल, ठीक है दोस्तों। stress केवल vowel sound and vowel letter पे होता है, ठीक है, वो कॉन्सोनेंट पे stress हम नहीं देते हैं। अब बात करते हैं ये Syllable. तो दोस्तों देखिए ये लिखा है Syllable, तो दोस्तों Syllable नहीं बोलते हैं, इसका जो करेक्ट उच्चारण होता है ये होता है Syllable, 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 ठीक है। अंग्रेजी में देखिए ऐसे लिखा रहेगा। इसमें भी देखिए प्राइमरी stress कहाँ पे है, यहाँ पे। हिंदी में देखिए दोस्तों ये स के नीचे छोटी है तो आप सोचते होंगे कि कम बोलना है, लेकिन अंग्रेजी में ऐसा नहीं है, ठीक है। ये समझने के लिए मैंने लिखा हुआ है, अंग्रेजी में जहाँ पे रहेगा ये आपको वो वो अक्षर, वो Syllable आपको लाउड बोलना है, यानी थोड़ा सा रुकना है, Syllable, Syllable, ठीक है। आते हैं इसके डेफिनेशन के बारे में। देखिए दोस्तों मैंने डेफिनेशन लिखा उसका, Syllable का, तो ये लिखा है मैंने, a syllable is a part of a word that contains a single vowel sound. ये देख रहे हैं, that contains a single vowel sound and that is pronounced as a unit. A syllable is a part of, देख रहे हैं इसको ऑफ नहीं आ पढ़ रहा हूँ, ठीक है, आ वो। A syllable is a part of a word that contains, देख रहे हैं ये एन के बाद you know S लिखा हो तो इसको कंटेन्स नहीं, इसको पढ़ेंगे कंटेन्स। इसके एस के रिगार्डिंग मैंने वीडियोस बनाया Pronunciation पे, तो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। That contains a single vowel, देख रहे हैं, that contains a single vowel sound and that is pronounced as a unit. यानी Syllable एक शब्द का भाग होता है जो कि contains a single vowel sound, जो कि वो एक सिंगल वाउल साउंड को कंटेन्स करता है, यानी वो केवल एक, अ, सिंगल, अ, वाउल, वाउल साउंड रखता है, ठीक है, जो कि जिसको बोला जाता है that is pronounced. ये मैं प्रोनाउंस्ड ड नहीं बोल रहा हूँ, ये देख रहे हो आप ईडी आ रहा है लेकिन ये ड नहीं है, ये है ट, सॉफ्ट टी का साउंड, ठीक है, that is pronounced as a unit. और वो जो कंटेन, कंटेन्स करता है सिंगल वाउल साउंड, उसको हम यूनिट बोलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पे उदाहरण पे लिखा हुआ है, ये रहा फॉर, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ये क्या है, फॉर नहीं है, फॉर, फॉर एग्जाम्पल, ठीक। देखिए ये बुक, तो इसमें कितने Syllable हैं, इसमें केवल एक Syllable है, क्योंकि देख रहे हैं ये ओ, ये दो ओ आ रहा है लेकिन साउंड कितना बना रहा है, एक ही। दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है a syllable is a part of a word that contains a single vowel sound, यानी हर Syllable में केवल एक ही वाउल साउंड होगा, ठीक है, चाहे वो कितने Syllable हो, हर एक Syllable पे एक ही वाउल साउंड होगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा है बुक, ये डबल ओ है लेकिन एक ही वाउल साउंड आ रहा है, तो ये कितने Syllable का है, बुक। आप Syllable कैसे पहचानेंगे, या तो आप देख रहे हैं ये हर Syllable में केवल एक ही वाउल साउंड होगा, आप ऐसे पहचान सकते हैं, ठीक है। देखिए मैंने लिखा हुआ है it has only one syllable book, ठीक है। आप चाहें तो इसको कई तरीके हैं पहचानने के, आप गूगल पे देखेंगे, आप लिखेंगे how to count Syllable, तो वहाँ पे आपको कई सारे you know, अ, ऑप्शन आएँगे, जैसे कि आप क्लैपिंग करके आप पता कर सकते हो, जैसे आपने बोला अगर वो एक बार में शब्द खत्म हो जाए, जैसे आप क्लैपिंग कर सकते हो या जंप कर सकते हो, you know jump, jumping करके हर एक, हर एक you know vowel sound पे आप जंपिंग कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है बुक, ये देख रहे हो बुक, तो आप इसको क्लैपिंग करके बोल सकते हो। जितनी बार में वो शब्द आप क्लैप करोगे, जितनी बार में क्लैप खत्म होगा तो उतना you know उतने Syllable का होगा। जैसे मैंने लिखा है बुक, देखिए मैं क्लैपिंग कर रहा हूँ, बुक बुक बुक, देख रहे हैं ये एक बार में खत्म हो जा रहा है, यानी ये एक Syllable का वर्ड है, ठीक है, समझ रहे हैं। मैं देखिए दूस-, दूसरा वर्ड आपको बताता हूँ, आपको आसानी से समझ, समझने में आसानी होगी, ठीक है। ये देखिए रीडिंग, रीडिंग। तो देखिए इसमें थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है गाइस, आप कहेंगे कि आर ई ए डी, ठीक है, आर ई ए री में तो दो दो वाउल आ रहा है। दोस्तों दो वाउल साउंड आ रहे हैं, लेकिन दो वाउल आ रहा है ई एन ए, लेकिन साउंड क्या बना रहा है, साउंड क्या बना रहा है? तो साउंड ये बना रहा है कि ये साउंड बड़ी ही बना रहा है, केवल केवल एक ही साउंड आ रहा है री। मैं ये ई ए दोनों तो नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, री। तो ये क्या है, मैंने बोला था कि हर एक Syllable पे एक ही वाउल साउंड होगा, तो भले ही ये ई ए है लेकिन साउंड केवल एक ही बना रहा है, ठीक है। और लास्ट में देखिए डी के बाद आई है, ये भी वाउल है, तो कितने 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 का ये ये Syllable हुआ, कितने वर्ड का? तो ये दोस्तों ये टू Syllable वर्ड है, यानी इसमें टू Syllable है। देखिए आर ई ए से ये री बना, यानी एक वाउल साउंड, और डी I N G से दूसरा। अब मैंने बोला कि क्लैपिंग करके बोल सकते हो, दो बार में खत्म होगा। देखिए री डिंग, री डिंग, है ना, देख रहे हो दोस्तों। तो ये दो बार में आप जंप कर भी बोल सकते हो, आप जंपिंग करिए री डिंग, ठीक है, जैसे आपने जंप किया री डिंग, आप दो बार जंप करिए आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। आप जबड़े पे रख के भी कई कई तरीके हैं, आप गूगल पे देखोगे तो क्लैपिंग वाला बहुत ही फेमस है, क्लैपिंग करके तो लोग पता लगा लेते हैं। वैसे भी देखिए यहाँ पे है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना कि यहाँ पे दो वाउल साउंड है तो यहाँ पे कंफ्यूजन हो रही है, तो ऐसा नहीं है दोस्तों, ये एक ही साउंड बना रहा है, रीडिंग रीडिंग। देख रहे हैं मैंने यहाँ पे लिखा हुआ it has two syllable, it has two syllable. देखिए यहाँ पे ये प्राइमरी stress कहाँ पे है, इस पे भी देखिए stress है, तो यहाँ पे पहले वाले हमें Syllable पे, देखिए मैं बोलता हूँ कि किस Syllable पे आपको बोलना है, तो Syllable आपको समझ लेना है कि आर ई से यहाँ पे क्या बना, री, तो इस वाले Syllable पे stress है यानी प्राइमरी, रीडिंग रीडिंग, ठीक है। जैसे आप कह सकते हो, जैसे आपको कहना हो कि बिगिन, तो अगर आपको Syllable नहीं पता होगा और stress नहीं पता होगा तो आप इसको बोल देंगे begin, begin, he begin to come, let's begin, ठीक है, तो नहीं समझ पाएंगे। तो इसका जो करेक्ट उच्चारण होता है वो होता है बिगिन, तो वो जी आई यानी सेकंड Syllable पे, सेकंड Syllable पे stress होता है। तो जब भी कहीं आपको मान लीजिए कि किसी ने अगर आपसे कहा कि सेकंड वाले Syllable पे stress देना है, तो आपको समझ जाना है कि सेकंड वाले Syllable का मतलब कि वहाँ पे वाउल साउंड होगा, वहाँ पे हमें वो Syllable होता है, ठीक है। सो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और लाइक करें एंड कमेंट करें। दोस्तों इसको एक बार फिर से देख लीजिएगा, ठीक है। मैं समझ सकता हूँ कि आपको समझने में you know वो डिफ़िकल्टी होगी, लेकिन आप इसे बार बार देखेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, stress का मतलब होता है दबाव, ठीक है। दो प्रकार के stress होते हैं, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। जो प्राइमरी stress होता है इसका सिंबल ये होता है, ठीक है। ये जहाँ भी रहेगा उस Syllable को हमें तेज बोलना है, यानी लाउड बोलना है, थोड़ा सा रुकना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ मैंने, तो डब्ल्यू के पहले ये है, ये फर्स्ट Syllable है। Syllable का मतलब एक Syllable में एक ही वाउल साउंड होगा। देख रहे हैं, डब्ल्यू ए से क्या बना, एक Syllable, उसके बाद टी ई से दूसरा, तो ये दो Syllable का वर्ड है। तो यहाँ पे हो जाएगा वाटर, वाटर, ठीक है। तो ये मैंने पहले वाले Syllable पे stress देना है, यानी ज़्यादा रुकना है। सेकेंडरी stress का मतलब ये है सिंबल इसका, ये जहाँ भी रहेगा, ये देखिए नीचे रहता है, प्राइमरी stress का सिंबल ऊपर और इसका नीचे। ये जहाँ भी रहता है ये हमें थोड़ा सा फास्ट बोलना पड़ता है, वहाँ पे हमें रुकना नहीं होता है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कन्वर्सेशन, और ये सेकंड वाले Syllable पे, ये तीसरे वाले Syllable पे, ये देखिए stress, तो यहाँ पे हमें रुकना है। और इसका, इसका सिंबल कहाँ है, ये सेकेंडरी stress का, यानी यहाँ पे हमें नहीं रुकना है, ठीक है। बाकी आपको समझ में आ गया होगा Syllable क्या है। क्या syllable is a part of part of a word that contains a single vowel sound and that is pronounced as a unit, ठीक है। कि जो Syllable होता है वो शब्द का एक भाग होता है जो कि केवल एक ही single, single vowel sound contains करता है, रखता है, जिसको हम यूनिट प्रोनाउंस करते हैं, ठीक है। सो आई होप कि दोस्तों वीडियो अच्छी लगेगी। तो दोस्तों शेयर करें और लाइक करें, कमेंट करें। Till then take care, thank you so much.